नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल फर्स्ट इन्वेस्टमेंट पे and I am your mentor shivansh bhasin। So दोस्तों, आप लोग वेट कर रहे होगे मेरी इस वीडियो के आने का एंड डेफिनेटली मैं भी वेट कर रहा था कि मैं यूट्यूब पे जल्दी आऊं और वीडियोस को बनाना स्टार्ट करूं। बट जैसे कि आप लोगों को पता है कि मैं अपनी सिस्टर की मैरिज में गया था दिल्ली एंड मैं कल ही अपने होम टाउन दोबारा आया हूं एंड मैंने आज से ही वीडियोस बनाना स्टार्ट कर दिया। तो मैं कोशिश डेफिनेटली करूंगा कि मैं दिन में दो वीडियोस लेकर आने की कोशिश करूं और ज्यादा नॉलेज आप लोगों को प्रोवाइड करवाने की कोशिश करी जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ज्यादा देरी नहीं करेंगे, बात करते हैं मार्केट की। तो मार्केट को जिस तरीके से मैंने आज आके स्टडी करा, आज ही मैंने इन डेप्थ एनालिसिस करी है मार्केट के ऊपर और मुझे जिस तरीके से लग रहा है कि it's time for sell on rise. Sell on rise की अगर मैं बात करूं तो यानी कि अब मार्केट वीक हो रही है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, कभी हम लोगों को हाई लेवल्स में मिलता है और कोई भी एक रिवर्सल दिखता है, yes we can go for a short position. जिस तरीके से मैं जब आज मैंने पूरी मार्केट को एनालाइज करा, मैंने डे टू डे मैंने पांच मिनट के टाइम फ्रेम से पूरी मार्केट को समझा है, तो पूरा ये कंसेप्ट निकल के आ रहा है कि हम देख रहे थे बैंक निफ्टी, निफ्टी के अंदर अगर हम लोग स्टडी करें बहुत ज्यादा वॉलेटिलिटी है। वॉलेटिलिटी इतनी ज्यादा है कि हम लोग देखते हैं कि कभी भी ऊपर साइड में जाता है तो एक सेलिंग प्रेशर हमें दोबारा देखने को मिल जाता है और नीचे और जाया जा रहा है। सो बाइंग प्रेशर बहुत लो है, सेलिंग प्रेशर बहुत ज्यादा है। सो यहाँ पर मैं बाय करने की सलाह तो बिल्कुल भी नहीं दूंगा और जब तक एक स्टेबल लेवल हमें देखने को नहीं मिल जाता जो कि हम चार्ट्स पे स्टडी करेंगे, तब तक मैं आप लोगों को कोई रिकमेंडेशन निफ्टी बैंक निफ्टी के अकॉर्डिंग नहीं देने वाला। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टॉक स्पेसिफिक तो हम लोगों को रहना ही है क्योंकि स्टॉक्स ही हैं तो हम लोगों को पैसा कमा के दे सकते हैं। तो स्टॉक्स की बात करते हैं, पांच स्टॉक्स मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं, प्लस निफ्टी बैंक निफ्टी की एक बार एनालिसिस आप लोगों के सामने भी मैं कर लूंगा। तो चलिए चलते हैं चार्ट्स की तरफ एंड मैं मिलता हूं आप लोगों से वीडियो के एंड में। तब तक के लिए बाय बाय।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं फिर और बात करते हैं कि कौन से पांच स्टॉक्स आप लोगों को कल इंट्राडे में बहुत बढ़िया रिटर्न्स दे सकते हैं, एक्चुअली प्रॉफिट कमा के दे सकते हैं। तो डेप्थ एनालिसिस भी करेंगे उन स्टॉक्स के आगे पीछे का रीजनिंग भी आपको पता चलेगा कि वो स्टॉक आप लोगों को क्यों बताया जा रहा है। और इसमें से कुछ स्टॉक्स हैं जो मैंने खुद भी पर्सनली बाय करे हुए हैं और हम लोगों ने अपने क्लाइंट्स को भी बाय करवा के रखा हुआ है। तो चलिए सबसे पहला स्टॉक की जिसके बारे में मैं बात करता हूं वो है जिंदाल स्टील। जिंदाल स्टील हमारा फर्स्ट स्टॉक है और इसके बारे में बात करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने वन आवर का टाइम फ्रेम ओपन कराया हुआ है एंड वन आवर के टाइम फ्रेम पे आपको यहाँ पर क्लियरली दिख रहा होगा एक जोन। इस जोन पे आप यहाँ देख सकते हैं this is our resistance. Resistance जैसे ही रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट हुआ it gave a first time support, पहली बार सपोर्ट दिया एंड यहाँ पर इसने सेकेंड टाइम सपोर्ट दिया, दूसरी बार सपोर्ट देके ये ऊपर जा रहा है। अगर यहाँ पर और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स मैं आप लोगों को दिखाऊं तो मैं थोड़ा सा जूम करना चाहूंगा और नीचे मैंने एक आरएसआई लगा रखा है।
ठीक है, अगर आप यहां पर देखेंगे तो ट्रेंड आपको जो दिख रहा है that is bearish, down side की तरफ आपका ट्रेंड है। और अगर मैं क्लियर वे में अगर आपको दिखाऊं so the trend is bearish, ठीक है। आरएसआई पे अगर आप देखेंगे तो आरएसआई पे आपको बुलिश दिख रहा होगा। सो यानी कि जो डाइवर्जेंस हमें देखने को मिल रहा है, अगर आरएसआई इंडिकेट कर रहा है एक बुलिश डाइवर्जेंस, सो यहां पर हमारे लिए एक बाय सेटअप ही जनरेट होना था, ठीक है। So yes, what we can expect, अगर मैं एक्सपेक्टेशन की बात करूं तो यहां पर एक स्मॉलर टाइम फ्रेम पे एक पैटर्न भी डेवलप हो रहा है जिसे हम लोग कह सकते हैं, अ, डबल बॉटम पैटर्न। आप देख सकते हैं स्टॉक नीचे आया, नीचे आने के बाद ऊपर, उसके बाद अगेन नीचे एंड फिर ऊपर जा रहा है, ठीक है। तो यहां पर आप लोगों को बहुत क्लियर वे में एक double bottom type of scenario भी दिख रहा है। अब हम लोगों ने कहां पर बाइंग बनाई, आप देख सकते हैं ये एक जोन अगर आप क्लियर वे में देख रहे होंगे सो इस जोन में आप लोगों को दिख रहा होगा फर्स्ट टाइम सपोर्ट, जैसे ही सपोर्ट ब्रेक हुआ दैट सपोर्ट बिकम रेजिस्टेंस, यहां पर फिर ऊपर गया, सेकंड अटेम्प्ट करने की कोशिश करी, वहां पर भी उसे रेजिस्टेंस मिला, बट इवेंचुअली इसने ग्यारह पंद्रह अराउंड इलेवन फोर्टी के आसपास इसने ब्रेकआउट दे दिया था। जैसे ही इसने ब्रेकआउट दिया एग्जैक्ट मैंने इसी लेवल पे बाय जनरेट करा, बाय सेटअप में गया हूं। मैंने अपने क्लाइंट्स को भी बोला you have to go for a buy. Yes, दो घंटे कंसोलिडेट करा but eventually it gave up breakout. Breakout देने के बाद, uh, let me show you मैंने किस टाइम पे बाय बोला था। आप देख सकते हैं मार्च 22 पे मैंने अराउंड 11:41 एएम पे मैंने बाय सेटअप जनरेट करा था एट 317 पे। मेरे जो टारगेट्स थे दैट इज 324 से लेकर 328 के, जो कि मैंने 1141 पे ही बता दिया था। It's not an intraday trade, ये एक इंट्राडे ट्रेड नहीं है, it's a BTST trade, यानी कि आज बाय करना है कल सेल करेंगे हम लोग, ठीक है। उसके अलावा हम लोगों ने एक एच सी एल टेक पे भी बाय पोजीशन बनाई है। हमारे पास अदानी इंटरप्राइजेस एंड हिंदुस्तान यूनिलीवर तो थोड़े टाइम से पड़ा हुआ है फॉर अ स्विंग trading, ठीक है। सो यहाँ पे अभी भी जो टारगेट्स हैं वो हमारे अचीव नहीं हुए हैं। We can also get a very good profit by tomorrow itself, because मैंने ट्रेड ही कल के लिए दिया रखा था, ठीक है। So yes, we can go for a buy in this particular stock and, uh, let me open our daily time frame for that, ठीक है। डेली टाइम फ्रेम में जब ओपन कर रहा हूं तो यहां पर आप लोगों को क्लियर वे में दिख रहा होगा कि जो इसकी क्लोजिंग है दैट इज 320.95, यानी कि क्लोजर टू 321 की क्लोजिंग है, ठीक है। I think ये 328 तक आराम से जा सकता है, जो कि मुझे लगता है कि कल के इसके टारगेट्स हो सकते हैं। So you don't have to wait for the full target of 328, आप 327, 326.5 तक के आसपास भी एग्जिट कर सकते हैं। 5 से 6 रुपए इस पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर is very good. Okay, so let's move to our next stock. Our next stock is Biocon.
बायोकॉन पे भी मैं बाय करने की ही आप लोगों को सलाह दे रहा हूँ। एंड uh, जिस तरीके से आप लोगों को दिख रहा होगा, देखिए एक शार्प कंटिन्यूसली थ्री फॉल, एक थ्री डाई फॉर्मेशन इसने बनाई है। एंड uh, उसके बाद continuously it's consolidating on a lower time, lower side, ठीक है। कंटिन्यूसली इसने ट्रिपल बॉटम टाइप सिनेरियो बनाया and again it started to move back up again, ठीक है। सो यस, इसका एक छोटा सा लेवल, एक छोटा सा रेजिस्टेंस है जो कि 405 के आसपास है, 404 के आसपास है। करंटली इट्स ट्रेडिंग एट 402। अगर 405 का लेवल ब्रेक हो जाता है गाइस, सो डेफिनेटली यहाँ पर हम लोग एक 15 से 20 रुपए की अप मूव भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। So let me make a range again, मैं एक रेंज आप लोगों के लिए ड्रॉ कर देता हूँ। So I think this is a range. ये रेंज जैसी ब्रेकआउट देती है, so what we can expect, ये नीचे थोड़ा ऊपर जाएगी, नीचे आएगी एंड ये दोबारा ऊपर की तरफ एक कंटिन्यू रैली कर सकती है। इस स्टॉक को हमें बाय अगर करना हो तो 404 के ऊपर अगर 15 मिनट्स की कैंडल भी क्लोज करते हैं, you can go for a buy. Okay, so let's move to our next stock, that is Bandhan Bank. इसके बारे में भी हम लोगों ने बात करी थी ऑन लाइव मार्केट एनालिसिस जो कि हम अपने स्टूडेंट्स के साथ लेते हैं, ठीक है। सो यस, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक क्लियरली एक बुलिश गार्टले पैटर्न फॉर्म हुआ था। एक बुलिश गार्टले पैटर्न फॉर्म होने के बाद what we seen, एक अच्छी खासी थ्री अप कैंडल्स की एक अप मूव आई। उसके बाद ये भी एक कंसोलिडेशन जोन में जा चुका है, कंसोलिडेशन जोन में जा चुका है, but it is trying to move back up again और closing above its previous resistance. So yes, 352 की क्लोजिंग है, but definitely we can go for a buy. Let me go with the early time frame and show you very clearly. Yes, आप यहां देख सकते हैं ये किस तरीके से परफॉर्म कर रहा है, एग्जैक्ट अपने रेजिस्टेंस पे ट्रेड कर रहा है, से एग्जैक्ट अपने रेजिस्टेंस पे ट्रेड कर रहा है। और अगर जैसे ये लेवल का ब्रेकआउट आता है, आ, मैं मान के चलूं अगर ये 354 का अर्ली टाइम फ्रेम पे क्लोजिंग दे देता है, सो आई कैन एक्सपेक्ट कि ये 370 तक भी जा सकता है। यस गाइस, 370 तक भी जा सकता है, but we have to wait for a early closing. Yes, early closing candle to close above 354 level. 354 के ऊपर 370 का टारगेट एक्सपेक्टेड है, बट अगर अर्ली क्लोजिंग लेट मिलती है और you think कि इंट्राडे टारगेट अचीव नहीं हो सकता, तब आप लोग बीटीएसटी ट्रेड लेकर चल सकते हो for a Wednesday trade. Okay, so let's move to our next stock and our next stock should be Sun Pharma. Sun Pharma के अंदर भी हम लोगों ने एक हार्मोनिक पैटर्न देखा है। Let me open a daily time frame. Daily time frame में अगर मैं ओपन करता हूं तो यस you can see एक हार्मोनिक पैटर्न हम लोगों को देखने को मिल रहा है सन फार्मा के अंदर भी। And this pattern is also called a Gartley pattern. ये गार्टले पैटर्न है and eventually it gave a very good reversal from this level. बहुत ही बढ़िया रिवर्सल दिया इसने अपने लेवल का। And right now it's trading at its resistance, जो कि रेजिस्टेंस लेवल है इन बिटवीन 590 टू 592 का। Currently it's trading in a between of 591. So we have to hold, we have to wait, we have to wait to cross above the level of, uh, let me show you, We have to wait to close above 593। अगर ये 593 के ऊपर क्लोज करता है, yes we can expect this particular stock to go above 605 और 600. 7 to 8 points और 10 points in intraday is very good. We don't have to wait for a 50 per, per rupees move, 50 points move, 60 point move. 5 to 10 rupees और अगर आप फ्यूचर पे ट्रेड करते हो इस पे तो आप लोगों को बहुत अच्छा रिटर्न मिल सकता है। Okay, our last stock is Relaxo. Relaxo के ऊपर अगर मैं बात करता हूँ, let's open daily time frame. Daily time frame में जब ओपन करता हूं तो यहाँ पर आपको क्लियरली दिख रहा होगा it's it's trading in a range. देखिए एक शार्प अप मूव आई, उसके बाद एक रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा था, उसके बाद एक clearly it's giving a signal of giving a breakout above this level. Currently the stock price is trading at 870.40 rupees. अब आप देख सकते हैं, अगर मैं बैक टेस्टिंग अगर आपको इसकी करके दिखाता हूं, सो आप प्रीवियसली भी जाके देखेगा, जब भी इसने ब्रेकआउट दिया तो ब्रेकआउट कैंडल बहुत ज्यादा स्ट्रांग बनी है, उसके बाद थोड़े टाइम कंसोलिडेट करा, उसके बाद एक शार्प अप मूव आई है। सिमिलरली यहाँ पर भी वही हुआ था, कंसोलिडेट करा, it gave a very good breakout, फिर उसके बाद कंसोलिडेट करा, उसके बाद अगेन इट मूव्ड अप। क्या हो सकता है अगर कल इसके ऊपर निकलना स्टार्ट करता है, विच लेवल इज दिस, से 872। अगर 872 के ऊपर ये निकलना स्टार्ट करता है, it can give a very good breakout. आप ब्रेकआउट के लिए बाय कर सकते हो, 10 से 15 रुपए तक की मूवमेंट आप इसमें कैप्चर कर सकते हो। एंड आई थिंक थोड़े टाइम कंसोलिडेशन करने के बाद एक अच्छी रैली इसके अंदर दोबारा स्टार्ट हो सकती है। तो इस पर्टिकुलर स्टॉक को भी हम लोग वॉच करके डेफिनेटली चलेंगे। सो आई होप मैंने आप लोगों को 5 स्टॉक्स की रिकमेंडेशन दे दी होगी, आप लोगों को विद लॉजिकल रीजन के साथ बताया होगा कि ये स्टॉक्स क्यों ऊपर जा सकते हैं। एंड गाइस इस पे आप एक सिक्स्थ स्टॉक भी ऐड कर सकते हैं, एच सी एल टेक, जो कि मैंने इस वीडियो में नहीं कवर करा। मैंने सोचा कि मैं आप लोगों को Telegram Channel के थ्रू वो बता दूंगा, आप उस पर खुद स्टडी करिए एंड मुझे बताइएगा कि वो मैंने स्टॉक क्यों रिकमेंड करा। निफ्टी बैंक निफ्टी की मैं एक अलग से वीडियो लेकर आता हूं, उस पर मैं निफ्टी बैंक निफ्टी बताऊंगा और उनमें से एक एक्सपायरी के लिए मैं आप लोगों को ऑप्शन स्ट्रैटेजी भी रिकमेंड करने वाला हूं। क्या लॉजिक है, क्या रीजन है, कौन सी ऑप्शन स्ट्रैटेजी वर्क कर सकती है इस एक्सपायरी के लिए, क्या लगता है मार्केट ऊपर जा सकती है, नीचे जा सकती है, सारी चीजें अगली वीडियो में आप लोगों के साथ प्रेजेंट करने वाला हूं। सो तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड एंड हमारे चैनल को तभी ही फॉलो करते रहिएगा। इस वीडियो को जितना शेयर कर सकते हैं शेयर करिए, इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा गाइज अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई है। एंड हमारे Instagram चैनल पर भी आप ज्वाइन हो सकते हैं एंड वहां पर मैं up to date daily updates आप लोगों के लिए डालता हूं एंड बहुत ही बहुत ज़्यादा एजुकेशनल वीडियोस वहां पर आप लोगों के साथ और नॉलेज शेयर करी जाती है। सो इसी के साथ मैं shivansh bhasin मिलता हूं आप लोगों से अगली वीडियो पे। तब तक के लिए good bye, bye bye and enjoy yourself, happy trading.